बॉलीवुड एक्ट्रेस सोहा अली खान ने आज अपनी बेटी इनाया और मां शर्मीला टैगोर के साथ कुछ तस्वीरें पोस्ट की। इन तस्वीरों में सोहा अपने पिता मंसूर अली खान की कब्र पर दुआ पढ़ते हुए नजर आई। दरअसल आज सैफ अली खान, सोहा अली खान और Saba Ali Khan के पिताजी मंसूर अली खान की दसवीं पुण्यतिथि है और इस मौके पर सोहा अपने पिता को श्रद्धांजलि देते हुए नजर आई। भारत के महान cricketer Mansoor Ali Khan Pataudi का आज से 10 साल पहले निधन हुआ था। मंसूर अली खान को टाइगर पटौदी के नाम से भी जाना जाता था और आज सोहा अपने पिता को श्रद्धांजलि देने के लिए मां शर्मीला टैगोर के साथ पटौदी गांव पहुंची थी। सोहा ने अपनी बेटी इनाया के साथ पिता की कब्र पर दुआ पढ़ी और दिवंगत पिता मंसूर अली खान पटौदी को याद किया। इन तस्वीरों को पोस्ट करते हुए सोहा ने लिखा है, आप कभी भी नहीं मर सकते जब तक आपको याद करना नहीं भूल जाते। वहीं सैफ अली खान की बहन सबा पटौदी ने भी एक वीडियो पोस्ट किया है और इस वीडियो में उनके पिता की शादी, क्रिकेट और आखिरी दिनों से जुड़ी तस्वीरें शामिल हैं। इस वीडियो को शेयर करते हुए सबा लिखती है, अब्बा मैं आपको हर रोज़ याद करती हूँ, लगता ही नहीं आपको छोड़कर गए एक दशक हो गया, लगता है कल ही की बात है, आप हमारे दिलों में रहते हैं, हमेशा प्यार करते रहेंगे। इससे पहले भी सोहा ने अपने पिता को याद करते हुए कुछ वीडियोस पोस्ट किए थे, जिसमें मंसूर अली खान पटौदी के बचपन से लेकर अंतिम वक्त तक की तस्वीरें शामिल थी। आपको बता दें, pataudi palace को बने करीब चौरासी साल हो गए हैं। इसका निर्माण 1935 में आठवें नवाब और भारतीय टीम के पूर्व कप्तान इफ्तिखार अली हुसैन सिद्दीकी ने करवाया था। नवाब पटौदी की मौत के बाद उन्हें महल परिसर में स्थित कब्रगाह में दफनाया गया था। वहीं आपको बता दें, इन दिनों सैफ अली खान भारत में नहीं है। वो करीना कपूर का जन्मदिन सेलिब्रेट करने के लिए किसी अननोन आइलैंड पर गए हुए हैं। वहाँ से करीना के बर्थडे सेलिब्रेशन की एक तस्वीर भी सामने आई है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में बस इतना ही। एंटरटेनमेंट से जुड़ी और भी लेटेस्ट अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब करें gajab khabre.